ब्रामी स्थिति प्राप्त कार्य रहे नाशे, श गुरु वर कार्य रहे नाशे जोह कभी ना ठग सके, इच्छा नहीं लवगे पूर्ण गुरु किरपामी पूर्ण गुरु का ज्यान, पूर्ण गुरु का ज्यान बुद्धी का नाश कैसे होता है और बुद्धी का विकास कैसे होता है विद्यार्तियों को तो खास समझना चाहिए ना बुध्ध पड़ाने के चार तरीके अकलमारीगा, पता ही नहीं किया किस वक्त क्या करना चाहिए वर्क वाइल उर्क प्ले वाईल उपले यू hell कई रुध्ध एल्योष ऑफ अर उड़्ध का विकास कैसे होता है जर अशोम similar hiç बुध्धे के शाहि ना बुद्धिनास्त कैसे बुद्धिनास्त कैसे बुद्धि शोके ननाश्यति, बुद्धि शोके ननाश्यति, बुद्धि शोके ननाश्यति, बुद्धिनास्यति, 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 बुद्धिनास्यति लेकिन बुद्ध को ब्रहमित कर देता है। और मैं कौन हूँ? सुख दुख को देखने वाला कौन? बच्पन बीत गया फिर भी जो नहीं बीता वो कौन? जुआनी बदल रही एक और दिन सुख बदल रहा है, दुख बदल रहा है, सब बदल रहा है। उसको जनने वाला में कोन हूँ? प्रभू मुझे विताओ तो भगवान के नाम का जब, शास्त्र का पठन, और थोड़ा अपने को खोजना, बुद्धी आएसी बड़ेगी, आएसी बड़ेगी, कि दुनिया में प्रसिद बुद्धी मान भी उसके चर्णों में सिर जुकाए। रमान मारिषी के पास Paul Benton के ससिर जुकाता, रमान मारिषी तो आठवी पड़ेटी, कि इतनी बुद्धी बड़ेगी, कि मुरार्जी बड़ेशाई काते में प्रधान मंत्री बना, तब भी मुझे उतना शांति नही मिला, जितना उतना सूख नही मिला, जितना रमान मुझे मिला, पुरार्जी बड़ेशाई नहीं बॉला, तो कितनी बुद्धी बड़ती बोलो, प्रधान मंत्री के पर वीक्रपा करनी की बुद्धी, रमान मारिषी के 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 वरियोम अभी वारे बजय वाजयी वाजय का समय है। अभी बारे बजय का समय है। संद्य का समय है। जब करने से ध्यान करने से बुद्धी का विकास होता है। ጃ textile कि फेसन कोओ सीह, जरह जरह बात में प्रभावित कोओ है. यह जो प्रभावित, संपेस सुख और गो decade. जादा सुख वोना जादा सुख और दुख भॉनाय काम. Unterschiedแ हैं, रहरा वंचार के भाकशालि मांनाा है, उसकी बुद्धी बीकासनी होता है। को रहा नुक्सान में अपने के बुद्धी पुद्धी तो घरादे है इसे अटयाती है aroma है कि अब्धी हे समतो अफ मिलड़ थैजित जो रहता है उस नित्यतत्त्व में टिक है उसकी बुद्ध तो गजब की विक्सित होती है। जो नो बापु बापु नी आगर के ला दूनिया न बल बला कैसी बुद्ध विक्सित होती है। सुख में दुख में सम रहना, लाभानी में सम रहना, मान अपमान में सम रहना, तो बुद्धी स्थित रहेगी, अस्थित बुद्धी ही, आये महान हो जाएगी. अब कुछ लोग जप नहीं करतें, लेकिन कुछ ऐसे बेवकूफ होते कि सत्संग के समय भी जप कर रहें. अब उन बेवकूफों को इतना पता नहीं, कि जब सत्संग कर रहें, तो जप करने का मन को का उधर भठकाता है. जो एक टक सुनना चाहे ने, बिगुधर जब करने का डहुगा एको करते। अकलमारी गई पता ही नहीं किया किस वखत क्या करना चाहे। वर्क वाइली वर्क प्ले वाइली प्ले वाइली प्ले यह तो बेहापी एंगे। यह नहीं किकार्णे बुरा मन लगाखे करना झाहे ना Νा है। अ अ मेरे गुरु जि अटाटा कि मैं यह सत्संध सुनतेसँ अ उन्ची बात करना चाहे है। तो मेरा थैन लग गया तो गुरु जी नहीं आता है। तब भगवान का ध्यान करते तब भी निकाल दिने मेरी गल्ती गुरुजी निकाल दिने रिए, और रखने जाए भी निकाल देती अधिया है. ध्यान तो लगता नहीं है अब भापु का शच्छंग और माला गुमारेता है। प्रतिदिन भगवान का ध्यान करना, बुद्धी बढ़ाने के चार तरीके, एक तो शास्त्र का पथन, तूसरा भगवन नाम जब करके फिर भगवान का ध्यान, तीसरा पवित्र स्थानों की यात्रा, और चौथा परमात्मा को पाय हुए महापुर्णों का संपर्क, इस चार से तो गजब की बुद्धी बढ़ती है, और बुद्धी नस्ट कैसे होती, बोलो, बुद्ध काल का फर्यादात्मक चिंतन, शोक, जरा जरा बात में रूठते हैं, जरा जरा बात में दुखी होते हैं, जरा जरा बात में चिर जाते हैं, ऐसी बुद्धी, क्या बुद्धी है तुमारी? तो सुबे ओठे निन में से थोड़ी दिर चूब बैठे, आज मैं कभी भी फर्याद का चिंतन नहीं करूँगा, अपने मन को द्रड रखूँगा, क्योंके मन की गहराई मेरे भागवाने, भागवान सदा एक रस द्रड है, तो मन द्रड होगा, तो बागवान की सत्दा है, मेरी बुद्धी को द्रड करूँगा, बुरी संगति नहीं करतों में, बुरे भीचारों में नहीं किरूँगा, क्योंके वे भागवान का हूँग तुरहार प्रभु आपने रहना, आप चेतन स्वरूप है, आप ज्न स्वरूप आप अनंद स्वरूप है, आप शांत आप्माbn मे रहना इस प्रकार काे चिंतन क podéis région । अझे चिंतन करने से बुद्ही बड़ेगे। यह जो करूँ का रह 야 है। एतो चिंता करेगा तो बुद्धी नासुगा, फिर जो पढ़ा है अत्वा जो पढ़ना है उसका थोड़ा चिंतन का, तो चिंतन से तो बुद्धी का विकास होता और चिंता से बुद्धी का विनाश होता है, सुनिनार्यन को अर्ग्यदेना, बगवान के नाम का जब करना, बगवान को एक टक देखते देखते फिर यहां देखना बुद्धी का विकास होता है, तो भगवान का चिंतन करने से, भगवत ध्यान करने से, भगवान को अपना मानने से, अपने को भगवान का मानने से, भगवान का पृति पुरुनस्मृन करने से, बुद्धी में विलक्षन लक्षन प्रगटो जाती। जुआ जुआएज मेरा मानने से गषर्ण अर अकल उषारी को ुआ उआ मानने से धन को मेरा मानने से और बनाय रखने से चिंता बड़ जाती। और ये तो एक दिन तो छोड़ कापड़ेगा। मरते समय मेरे पैसे का क्या होगा। तो अब जो कोप जएगा। एक दिन सरीर भी छोड़ना पड़ेगा तर सरीर को भी पकट रखने की चिंता काय को करते जादा। रिंग निकालना हो चाहे, कंकु निकालना हो कुछ भी, वो भी एक सादना है, विद्ध्या है। अशब अपनी अपनी जेगा पर अच्छा है। इन लेकिन आत्म परमात्म को पाने की विद्या के आगे अगे तर साब छोटी विद्या है। ढ करो ह मैं ओनार। कैसे होता है बताओ क्या तुमक्र, आसे ही हो करो और वो चीज आत्मे आजाए तुमारे, बोलो, उसके लिए साधना करनी पढ़ती, मान्सिक्षक्त्या विक्सित करनी पढ़ती, आत्म विद्या सबसे बड़ी विद्या है, जो अर्जुन को स्री कृष्ण ने दिया था, और गृख्वान राम ने अनमान को दिया था, और समाथ्र रामदास ने श्रीवारी को दिया था, ओज उसमे तुमकप आत्म विद्या देना चलतू, मरने केबाद ने वरत्मान में रूह मिट आदेवे, रूह मिट आदेवे, शोख मिट आदेवे, चिनता और अपनी अमर्ता का अनुभव करा दे वा आत्म विद्या है। सा विद्यायावी मुक्त है। विद्या वाई जो बंधनों से अज्ञानता से मुक्त कर दे। वा विद्या। इसलिए हम द्यान योक्षी बिर करते ता कि खास कास साधको को तुरा ध्यान करा है। उनको चासका लगे तो उस विद्या को पाने के लिए मजबूत हो जाएंगे तो जाएंगे पार। अगर अत्मसाक्षातकार गुरुजी की करपासे नहीं होता तो हम तो शक्कर के दुकान बैठते तो चिंता तो होती लेकिन अभी तो एक दुकान में तो चिंता होती तो हमारी सत्रहाजार दुकान हैं कोई चिंता नहीं है। सात्रहाजार दुकान है मेरे, बालसंसकार केंदे, और बारासु सम्मिति है, सात्रहाजार और बारासु, और दूसरे आश्रम, कितनी गवशाला, कितने साथसंग, चिंता नहीं होती, आत्मराजपाल या तो बाहर का राज में तो कुछ भी नहीं, आसकती नहीं, परेत के लुख भी में, दुख भी चिंता होती, दुख होता है, अपने को चाहिये हो, तो हम है उसको तो मौत का बाप भी नहीं चिग सकता है, और जिसको सम्हाल नहीं सकते, उसको किसी प्रकार तो फिर काय को आसकती करो. जो अपने को चाहिए उन है तो हमार आत्माचायतन्य अर्चो अट्मार जाने वाला है, उसको कोई सदा रख भी नहीं सकता है. पिर काय को डर ना, काय को आसकती करना, धरम के नुसार वे वारो बाकी डरना काय को. अपने को चैये सत्थ, चित्थ, आनंद, आत्म, परमात्मा, और वो तो आत्म, परमात्मा जाने वाला ज नहीं है, मौत भी उसको थोड़ी मारती, मौत तो असत, जड़, दुख, रूप सरील को मारेगी ब्रामि स्थिति प्राप्त कार्य रहे नाशे, श गुरुवर कार्य रहे नाशे मोह कभी ना ठग सके, इच्छा नहीं लवने मोह कभी ना ठग सके, इच्छा नहीं लवने पूर्ण गुरु किरपा मिली, पूर्ण गुरु का घ्यान, पूर्ण गुरु का घ्यान आसु मल से हो गए साई आशाराँ जाग्रत स्वात्म सुशु पीचे तेरी ब्रह्मानंद का आनंद स्वाइन पुरु किरण गुरु किरण रशाराँ